hello doston, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Zain में। दोस्तों आज के इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने किसी भी Android मोबाइल को iphone kaise bana सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप यहां पर स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक तरफ है iPhone 11 और एक तरफ है सैमसंग का Android मोबाइल, जो पूरी तरह से यहाँ पर iphone की तरह ही यहाँ पर चल रहा है। आप यहाँ पर दोनों में फ़र्क पता नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर से आप देख सकते हैं दोनों जो मोबाइल हैं, iphone भी और Android भी, दोनों iphone की तरह यहाँ पर चल रहे हैं। तो उसी तरह से दोस्तों आप भी अपने किसी भी पुराने से पुराने Android मोबाइल को iphone की तरह ही इस, इसी तरह से चला सकते हैं। और आपके पास किसी भी कंपनी का कोई भी Android मोबाइल हो, सभी मोबाइल को आप इसी तरह से iphone की तरह चला सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी अपने किसी भी Android मोबाइल को iphone की तरह चलाना चाहते हैं और iphone बनाना चाहते हैं तो इस video को लास्ट तक देखते रहिए। इस video में आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपने Android मोबाइल को iphone बनाने के लिए आपको अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च बार में यहाँ पर आपको सर्च करना है V double E S T R I T V street iPhone app. Screenshot ले लीजिए एक यहाँ पर से, स्पेलिंग आपको बिल्कुल अच्छे से यही आपको यहाँ पर टाइप करनी है और इसको यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है। जब आप ये दोस्तों सर्च करेंगे यहाँ पर वी स्ट्रीट iPhone ऐप, तो यहाँ पर आपको Android ko iphone kaise banaye ये लिखा हुआ मिलेगा। तो आपको इस पर क्लिक करके इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। वेबसाइट को ओपन करने के बाद आपको इस वेबसाइट में थोड़ा नीचे जाना है एंड नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर से आपको ये जो वॉलपेपर है इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर iphone के काफ़ी सारे वॉलपेपर देखने को मिलेंगे। तो जो भी वॉलपेपर आपको पसंद आता है आपको उस पर क्लिक करके रखना है और यहाँ पर आपको डाउनलोड इमेज पर क्लिक करके इस वॉलपेपर को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों आपको अपने मोबाइल की गैलरी में जाना है और जो भी वॉलपेपर आपने डाउनलोड किया है, जैसे कि मैंने ये वाला डाउनलोड किया है, इसको आपको अपने मोबाइल के होम स्क्रीन यानी कि वॉलपेपर पर आपको सेट कर लेना है। तो यहाँ पर आपको सेट एज वॉलपेपर क्लिक करना है, home and lock screen select कर लेना है और इसे अपने मोबाइल के होम एंड लॉक स्क्रीन पर लगा देना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने अपने वॉलपेपर को इस पर सेट कर लिया है। तो उसी तरह से आपको भी अपने मनपसंद का कोई भी iphone का वॉलपेपर यहाँ से डाउनलोड करके अपने मोबाइल पर लगा लेना है। उसके बाद में यहाँ पर से आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ पर आपको ये जो डाउनलोड बटन मिल रहा है, इस डाउनलोड बटन पर क्लिक करके आपको अपने मोबाइल में एक ऐप को भी डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि मैंने भी इस डाउनलोड बटन पर क्लिक करके अपने मोबाइल में ये वाली ऐप डाउनलोड कर ली है। तो डाउनलोड करने के बाद आपको इस ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस पर क्लिक कर देना है, इस टिक को हटा देना है और यहाँ पर गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है।
अलाउ पर क्लिक करना है, अलाउ पर क्लिक करना है, उसके बाद में एग्री पर क्लिक करना है, उसके बाद में ये परमिशन को अलाउ कर देना है। फिर से आपको यहाँ पर से एग्री पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर से इस परमिशन को भी यहाँ पर क्लिक करके अलाउ कर देना है। उसके बाद में अगर आप अपने मोबाइल के यहाँ पर ये तीन बटन आते हैं उनको अगर आप गायब करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, ये बटन गायब हो जाएंगे। अगर आप इन बटन को दिखाना चाहते हैं तो इसको हटा दीजिए यहाँ से। तो यहाँ पर से मैं इन बटन को गायब कर देता हूँ और यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इसे कैंसिल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर सेट एज डिफ़ॉल्ट इस पर आपको ज़रूर से क्लिक करना है यहाँ पर। एंड यहाँ पर से आपको फ़ोन 13 लॉन्चर इस पर क्लिक करके यहाँ पर आपको ऑलवेज को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप ऑलवेज को सिलेक्ट करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर से आपको जो फ़ोन है वो iphone की तरह बन जाएगा। लेकिन अभी इसमें आपको थोड़ी और सेटिंग करनी है, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर से आपको जाना है फ़ोन तेरह लॉन्चर, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जाना है असिस्टिव टच पर, इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर से इसे बंद कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो डॉट आ रही थी ये यहाँ से हट जाएगी, तो आप इसे बंद कर दीजिए। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर से आपको क्या करना है, आपको नीचे जाना है एंड नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर मिलेगा डिसेबल लॉक स्क्रीन, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको go to screen lock type पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने अपने मोबाइल पर जो भी लॉक लगाया हुआ है उसको यहाँ पर डालना है एंड यहाँ पर से आपको इसे नन सिलेक्ट कर लेना है। इससे आपके मोबाइल पर जो भी लॉक लगा हुआ होगा वो हट जाएगा। अब आपको इस ऐप का लॉक अपने मोबाइल की स्क्रीन पर लगाना है, तो आपको लॉक स्क्रीन पर क्लिक करना है एंड यहाँ से आप जो भी लगाना चाहते हैं पासवर्ड या यहाँ पर से पैटर्न वो लगाना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करके यहाँ पर से आप सेट कर लीजिए। अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर आपका लॉक लग जाएगा। मैं यहाँ पर लॉक लगाना नहीं चाहता हूँ तो यहाँ पर से मैं बैक कर देता हूँ। बस आपकी सभी सेटिंग हो चुकी है, आपका मोबाइल जो है वो पूरी तरह से iphone बन चुका है। तो ये देखिए दोस्तों, एक तरफ है सैमसंग फ़ोन और एक तरफ है iphone, दोनों का जब आप लॉक खोलेंगे तो एक तरीके से खुलेगा और एक साइड से अगर आप नीचे करेंगे तो कंट्रोल पैनल आएगा और दूसरी साइड से आप नीचे करेंगे तो यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल आएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपको जो Android फ़ोन है वो पूरी तरह से iphone की तरह ही यहाँ पर चलने लगेगा। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक, share और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।